त्वचा पर पड़ा हुआ कैसा भी कालापन या दाग धब्बे हों, उसे दूर करके त्वचा को बेदाग, कांतिमय और खूबसूरत बनाएगा। हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Ayurved के health and beauty secret में। गाइज, आज के इस वीडियो में मैं आपके साथ एक बहुत ही अमेजिंग टिप्स शेयर करने वाली हूँ, बहुत ही अमेजिंग सा नुस्खा शेयर करने वाली हूँ, जो कि आपकी त्वचा के कालेपन, दाग धब्बों को दूर करेगा। अगर चोट के कारण या किसी भी कारण से आपकी त्वचा पर कालापन पड़ गया है तो ये उसको बिल्कुल जड़ से ख़त्म करके आपकी त्वचा को फेयर बनाएगा, ब्राइट करेगा और कांति में बनाएगा। सो फ्रेंड, मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ वीडियो को पूरा ज़रूर देखें, क्योंकि वीडियो काफ़ी हेल्पफुल है। दाग धब्बे या चोट के निशान के कारण कालापन उनको पड़ जाता है, तो वह अक्सर ऐसे नुस्खे ढूंढते रहते हैं, तो ये नुस्खा काफ़ी कारगर है। तो प्लीज़ वीडियो पूरा ज़रूर देखें, पसंद आए तो लाइक और शेयर ज़रूर करें। और अभी तक आपने मेरे चैनल को SCBRIBE नहीं किया है तो जल्दी से चैनल SCBRIBE करके बेल आइकन को दबा दें, ताकि आपको हमारे सभी नए वीडियोज़ की notification मिलती रहे। और कोई सवाल है तो प्लीज़ हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। सो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। इस नुस्खे को बनाने के लिए फ्रेंड मैंने यहाँ पर एक खाली कंटेनर लिया है, आप कोई भी कांच का कटोरी भी ले सकते हो। है तो सबसे पहला इंग्रेडिएंट मैंने यहाँ पर लिया है बादाम का तेल। बादाम का तेल हमारी त्वचा के कालेपन को, दाग धब्बों को दूर करने में बहुत कारगर होता है। कील मुहासों के दाग धब्बे दूर करता है, हमारी त्वचा को ग्लो देता है, त्वचा को ब्राइट करता है। त्वचा की बहुत सारी प्रॉब्लम को दूर करने में फ्रेंड ये रामबाण का काम करता है। इसमें विटामिन और बहुत सारे मिनरल्स होते हैं, बहुत सारे पोषक तत्व होते हैं, हमारी त्वचा को स्वस्थ बनाता है और ये हमारी त्वचा के डैमेज सेल्स को रिपेयर करने का काम करता है। तो दो चम्मच की मात्रा में हम यहाँ पर बादाम का तेल लेंगे, यानी कि स्वीट Almond ऑयल दो चम्मच की मात्रा में हम यहाँ पर लेंगे। रेशियो का ध्यान देना है फ्रेंड, जो रेशियो में बता रही हूँ इसी क्वान्टिटी, इसी रेशियो में आपको लेना है। नेक्स्ट फ्रेंड हम यहाँ पर लेंगे Coconut oil. Coconut oil भी हमारी त्वचा के दाग धब्बों को दूर करने में बहुत कारगर है। जली हुई त्वचा का कालापन हो या कील मुहासों के कारण त्वचा पर कालापन है, इन सबको सभी तरह के कालेपन को दूर करता है। सनटैन को दूर करने में भी ये बहुत ज़्यादा कारगर होता है। ये हमारी skin को रिपेयर करने का काम करता है, डेड सेल्स को रिमूव करके हमारे डैमेज सेल्स को रिपेयर करता है। तो पाँच चम्मच की मात्रा में हम यहाँ पर लेंगे Coconut ऑयल, यानी कि नारियल का तेल। तो फिर पाँच चम्मच की मात्रा में मैंने यहाँ पर नारियल का तेल ले लिया है। अब बहुत ही एक इंपॉर्टेंट इंग्रेडिएंट मैं इसमें ऐड करने वाली हूँ, जिसका अच्छा होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, वो है चंदन पाउडर। मैंने यहाँ पर पंसारी की दुकान से ये चंदन पाउडर लिया है। आपको बहुत अच्छी क्वालिटी का चंदन पाउडर लेना है। अ, अगर नहीं मिलता है तो आप कोई भी ले सकते हो, क्योंकि इसमें जो भी पोषक तत्व हैं वही हमें मिलेंगे। लेकिन अगर आप अच्छी क्वालिटी का चंदन पाउडर लेते हो तो आपको बहुत जल्दी से फ़ायदा मिलता है, क्योंकि चंदन का पाउडर लेना है फ्रेंड, चंदन का बुरादा नहीं लेना है। इस बात का आपको ध्यान देना है। चंदन पाउडर आपको आराम से पंसारी की दुकान पर मिल जाएगा। अगर आपको नहीं मिलता है तो मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी, आप वहाँ से भी इसको परचेज कर सकते हो। मैं यहाँ पर चार चम्मच की मात्रा में चंदन पाउडर लूँगी।
चंदन में कूलिंग प्रॉपर्टीज़ होती हैं और इसमें 145 से भी ज़्यादा कंपाउंड होते हैं। ये हमारे डैमेज सेल्स को रिपेयर करने का काम करता है और हमारी त्वचा पर जो भी दाग धब्बे हैं, कील Muhanson ke daag धब्बे हैं या कालापन है, उसको दूर कर हमारी त्वचा को कांतिमय बनाता है, हमारे सौंदर्य को निखारता है और हमारे रूप की रंगत को भी निखारने में चंदन बहुत ज़्यादा कारगर होता है। हम उपटन में चंदन का यूज़ करते ही हैं क्योंकि ये हमारे रंगत को निखारता है, दाग धब्बों को भी दूर करता है और हमारी त्वचा में बहुत अच्छी खुशबू देता है और पसीने की जो दुर्गंध होती है उसे भी दूर करने में चंदन बहुत कारगर होता है फ्रेंड। तो सारी चीज़ों को हम यहाँ पर अच्छे से मिक्स कर लेंगे और ये नुस्खा हमारा फ्रेंड बनकर तैयार हो गया। बहुत ही पुराना नुस्खा है जो कि हमारी त्वचा पर पड़ा हुआ कालापन और काले धब्बों को दूर करने में, दाग धब्बों को दूर करने में, कील मुहासों के जो दाग धब्बे हैं उनको भी दूर करने में बहुत ज़्यादा कारगर है। तो इस तरह से आप किसी कंटेनर में बनाकर इसको स्टोर करके रख सकते हो। तो जब भी ज़रूरत हो आप अपने जो भी काले धब्बे हैं या kaledaag हैं वहाँ पर आप इसको अप्लाई कर सकते हो। तो मैं आपको बता देती हूँ कि इसको कैसे अप्लाई करना है। और फ्रेंड, इसको जब भी लगाएं आप बिल्कुल पहले अच्छे से इसको मिक्स कर लें, उसके बाद आप इसको अप्लाई करें, क्योंकि आप कुछ समय के लिए इसको रख देंगे तो जो चंदन पाउडर है वो नीचे बैठ जाएगा और ऑयल ऊपर आ जाएगा। इसीलिए इसको अप्लाई करने से पहले अच्छे से मिक्स कर लें, उसके बाद आप इसको अप्लाई करें। आपकी त्वचा पर जहाँ भी कालापन है या काला धब्बा है या kaledaag हैं तो वहाँ पर आप इसको इस तरह से लेप कर लें, या किसी चोट के कारण या किसी भी कारण से त्वचा काली पड़ गई तो वहाँ पर आपको इसको लगाकर हल्की सी मसाज कर देना है, उसके बाद इसे लगाकर वहाँ पर लेप कर देना है। और फ्रेंड, जहाँ पर ज़्यादा कालापन है वहाँ पर ज़्यादा क्वांटिटी में लगाना है। इसे लगाकर आपको ये छूटना नहीं चाहिए, इस बात का आपको ध्यान देना है। कुछ घंटों तक आपको इसको उस जगह पर लगे रहने देना है। अगर आप किसी ऐसी जगह पर लगा रहे हो जहाँ पर आपको लगता है कि कपड़ों से ये छूट जाएगा तो आप वहाँ पर रात में लगाएं और लगाकर रात भर के लिए छोड़ दें। आप इसे दिन या रात किसी भी टाइम लगा सकते हो जब भी आपको कंफर्टेबल। और फ्रेंड, इस नुस्खे को आपको डेली लगाना है। कुछ दिनों के लगातार इस्तेमाल से फ्रेंड आप देखोगे आपके जो दाग धब्बे हैं वह लाइटन होने लगेंगे, आपकी त्वचा की जो रंगत है उसमें निखार आने लगेगा और आपके दाग धब्बे धीरे धीरे दूर हो जाएंगे। आप इसे चोट के कालेपन या जले के कालेपन पर या कील मुहासों या फोड़े फुंसी का जो कालापन पड़ जाता है उनमें से किसी भी तरह के कालेपन पर आप इसको लगा सकते हो। तो फ्रेंड, आप इस नुस्खे का इस्तेमाल कीजिए और अपना फीडबैक हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिए। I hope कि आज का ये वीडियो आपको पसंद आया। पसंद आया तो प्लीज़ वीडियो लाइक और शेयर जरूर करें और अभी तक चैनल SUBSCRIBE नहीं किया तो चैनल SUBSCRIBE करें, बेल आइकन को प्रेस करें। कोई सवाल है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks watching, take care, bye bye.